Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 29th of March 2024. तो गाइस आज है तारीख 29 मार्च 2024 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education UPSC। As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है अरल सी को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2019 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, इंडिया में एक्सटेंड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी जो ये चीज़ है, जो टर्म है, ये लाया गया। नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन से ऑप्शन के इंपॉर्टेंट फीचर के तौर पर, option number A the biomedical waste management and handling rules 1998, या option number B the recycled plastic manufacturing and usage rules 1999, या option number C the e waste management and handling rules 2011, या option number D the food safety and standards regulations 2011। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों ये जो टॉपिक है कल से आग की तरफ फैलता चले जा रहा है और डेफिनेटली आज भी आपको बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिलेंगे जो कि इस पूरे आर्टिकल के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं। यह मैटर थोड़ा सा गंभीर हो चुका है आज के समय पर। हुआ क्या है, जुडिशरी पर दबाव डाल रहा है एक कोई खास ग्रुप। ऐसा किसका कहना है? ऐसा 600 अलग-अलग वकील हैं, उन्होंने एक लेटर लिखा है chief justice of India D Y Chandrachud ji को। उस लेटर के अंदर यह बात कहना है। और ये दो दोस्तों 600 वकील हैं, इसमें बहुत बड़े-बड़े प्रसिद्ध वकील आपको देखने को मिलेंगे। हरीश साल्वे जी का नाम भी आपको यहाँ पे नजर आएगा। अब जैसे आप देख पाओगे लाइव मिंट ने भी इसको कवर किया है। Over 600 lawyers write to Chief Justice of India D Y Chandrachud raising alarm over a group tainting judiciary. दोस्तों जब बात करते हैं इंडिया की, इंडिया आज के समय पर एक बहुत बड़ी डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी के पीछे का यहां पर सच सबसे बड़ी चीज आपको देखने को मिलेगा भारत में, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, इन तीनों चीजों को हम यहां पर फॉलो कर रहे हैं। लेजिस्लेटिव लॉज बना रहा है, एग्जीक्यूटिव उसको इंप्लीमेंट कर रहा है, जुडिशरी यहां पर उसको चेक कर रहा है। जुडिशरी का होना और स्पेशली जुडिशरी का केवल होना नहीं, जुडिशरी का इंडिपेंडेंट होना हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है।
तभी तो वो डेमोक्रेसी कहलाएगा। अब सपोज यहाँ पे जुडिशरी मान लो एक तरफ बायस हो जाए या गवर्नमेंट के प्रति बायस हो जाए, एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो अगर गवर्नमेंट कोई भी एक्शन लेगी, कोई भी काम करेगी, कैसा भी काम करेगी, जुडिशरी कुछ बोलेगी नहीं, क्या फ़ायदा फिर वो डेमोक्रेसी का क्या रोल। और वहीं पर अगर जुडिशरी इंडिपेंडेंट होगी तो उसको जहां पे सही होगा वहां पे गवर्नमेंट को अप्रिशिएट भी करेगी, लेकिन जहां पे गवर्नमेंट का गलत एक्शन होगा वहां पर जुडिशरी अपने आप को इन्वॉल्व भी करेगी, गवर्नमेंट को गलत करने से रोकेगी भी। तो इस बेसिस पर यह डेमोक्रेसी की सिक्योरिटी के लिए जो ये जुडिशरी है उसका इंडिपेंडेंट होना ज़रूरी है। बट हुआ क्या? हुआ यहाँ पर यह है कि जो ये 600 लॉयर्स है दोस्तों, इन्होंने जो ये पूरा नोटिस, ये पूरा लेटर हमारे CJI को लिखा है, इनका कहना यह है कि हम बहुत ही ज़्यादा चिंतित हैं। किस चीज़ को लेकर? कि भाई एक ग्रुप है जो कि लगातार जुडिशरी को प्रेशराइज कर रहा है। ये वो लेटर आप देख पाओगे, to the honourable chief justice of India, date है 26 March 2024। Respected sir, judiciary under threat, safeguarding judiciary from political and professional pressure. ये भाई इस पूरे लेटर का सब्जेक्ट है कि जुडिशरी अभी खतरे में है, स्पेशली जुडिशरी के ऊपर पॉलिटिकल प्रेशर है, प्रोफेशनल प्रेशर है। तो ये जो ग्रुप है, ग्रुप का नाम रिवील नहीं किया गया दोस्तों, बस खाली ऐसी बता दिया गया है कि हाँ एक ग्रुप है जो कि इस तरीके से प्रेशराइज कर रहा है, जुडिशियल प्रोसेस जो है उसको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहा है, इवन हमारे कोर्ट्स को डिफेम करने की कोशिश कर रहा है बेकार के लॉजिक के ऊपर। और कहीं ना कहीं इस लेटर के अंदर कहना है, जब जुडिशरी उस ग्रुप को लेकर उसके फेवर में कोई एक्शन दे देगी या फेवर में कोई यहाँ पर ऑर्डर दे देगी तो खुश हैं, फेवर में नहीं जाएगा कोई मामला तो ऑब्वियस सी बात है वो नाराज़ हो जाएंगे, फिर वो क्रिटिसाइज़ करने लगेंगे। तो ये कहीं ना कहीं जुडिशरी की छवि को ख़राब किया जा रहा है, उस इमेज को ख़राब किया जा रहा है, और ये कोर्ट के लिए काफ़ी ज़्यादा डैमेजिंग है और सबसे ज़्यादा खतरा है हमारे डेमोक्रेटिक फैब्रिक के लिए, डेमोक्रेसी के लिए। तो ये जो हीटेड इंटरेस्ट ग्रुप है दोस्तों, ये अलग-अलग तरीके से काम कर रहा है, ये भी बात की गई है, एक फॉल्स नैरेटिव क्रिएट कर रहा है। और कहने का मतलब इस रिपोर्ट में ये भी बोला गया है कि जुडिशरी जो थी आज के समय पर ऐसा काम नहीं कर रही है, आज जुडिशरी इतनी इंडिपेंडेंट नहीं है। जुडिशरी का पहले का समय जो है एक पूरा गोल्डन पीरियड हुआ करता था, बट आज ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। तो जितने भी लॉयर्स हैं दोस्तों, यहाँ पर क्या है, वो CJI से मांग करते हैं, भाई प्लीज आप इसके ऊपर स्टेटमेंट्स दीजिए कुछ, यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत है। इवन यहाँ पर कहना यह भी है कि कई सारे लॉयर्स आज आप ऐसे देख पाओगे जो अलग-अलग पॉलिटिशियंस के साथ में मिलकर काम कर रहे हैं। काम क्या कर रहे हैं, पॉलिटिशियंस को डिफेंड कर रहे हैं, सभी जगह पर है, सभी पॉलिटिकल पार्टीज ऐसी हैं। ठीक है, तो सभी पार्टीज में ऐसा देखने को मिलेगा, कोई ना कोई लॉयर किसी ना किसी को डिफेंड कर रहा है। आप देख पाओगे बड़े-बड़े एग्जाम्पल हैं आपको नजर आ रहे होंगे, आप पढ़ते हो तो आपको पता होगा इसके बारे में, मैं किसी का नाम यहाँ पर नहीं ले रहा हूँ।
बट होता यहाँ पर क्या है, कभी-कभी जजेस को यहाँ पर इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की जाती है, ठीक है। अब वो जजेस अगर इन्फ्लुएंस हो जाएंगे, अगर जजेस यहाँ पर झुक जाएंगे तो मामला तो फिर खत्म है ना, फिर फिर जुडिशरी का क्या फ़ायदा, अपने आप ही चलाओ, डेमोक्रेसी का क्या फ़ायदा। तो हमें इस चीज़ के ऊपर एक्शन लेने की ज़रूरत है, क्योंकि लोगों का जो ट्रस्ट है वो जुडिशरी के ऊपर है। भाई आज भी अगर क्या होता है, कोई मैटर हो जाता है, कोई मामला गंभीर हो जाता है, कहते हैं ना चलो भाई कोर्ट में देखेंगे, मुकदमा करेंगे, क्योंकि बिलीव है कोर्ट के ऊपर कि कोर्ट हमें जस्टिस देगा, न्याय देगा। बट द थिंग इज कि चीज़ें बदल रही हैं और यहाँ पर कहने का मतलब है कि जो ये पर्टिकुलर ग्रुप है, जैसे मैंने बोला उसका कोई नाम नहीं है अभी, कुछ भी यहाँ पर रिलीज़ नहीं किया गया है। बट क्वेश्चन ये भी है भाई, जब हरीश साल्वे जैसे जी यहाँ पर एक लॉयर हैं तो ग्रुप का नाम भी देना चाहिए था। बट देखते हैं आगे क्या क्या जो नई नई इन्फॉर्मेशन है वो रिलीज़ होती है। पीएम मोदी ने इस चीज़ के ऊपर अपने भाषण के अंदर कुछ स्टेटमेंट भी दिया है, है ना, रिसेंटली आपने लोगों ने देखा होगा। तो यह मैटर धीरे धीरे करके और गंभीर होता चले जाएगा। आने वाले समय पर कुछ एडिटोरियल्स, शॉर्ट न्यूज़ आर्टिकल्स भी आपको देखने को मिलेंगे। तो पूरा ओवरऑल यहाँ पर मैटर क्या है उसको हम धीरे धीरे करके डिस्कस करते चलेंगे। जो भी अपडेट्स आएंगे, अभी के लिए इन्फॉर्मेशन है, इसको ध्यान रखिएगा। आगे आते हैं। वैसे ये जो टॉपिक हमने डिस्कस किया है ना, ये हमारे जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। अगला जो आर्टिकल है आज के हमारे The Hindu अखबार में है और पेज नंबर 1 पर ही प्रेजेंट है। जीएस पेपर नंबर 3 इकॉनमी के साथ में आप इसको लिंक कर पाओगे। बात है जो कोर सेक्टर आउटपुट ग्रोथ है दोस्तों, वो 6.7% से बढ़ोतरी देखने को मिली है अब की बार फरवरी के महीने में। तो हुआ क्या है, अभी हम मार्च के महीने में है, मार्च भी खत्म होने वाला है। तो पिछले महीने हमारे कोर सेक्टर्स, अब सबसे पहला क्वेश्चन, सर ये कोर सेक्टर क्या है? आपको पता होगा दोस्तों, भारत के मेन 8 कोर सेक्टर्स हैं, 8 main core industries, important industries जिसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल है इंडिया की इकॉनमी के अंदर में। अच्छा, तो वो 8 इंडस्ट्रीज कौन सी हैं, ज़रा उसका नाम प्लीज़ ध्यान रखिएगा, कई बार एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन चुके हैं। उन 8 इंडस्ट्रीज में नंबर 1 है कोल, सेकंड है क्रूड ऑयल इंडस्ट्री, फिर है natural gas, then refinery industry, then steel industry, then cement, then fertiliser and then electricity. ठीक है, तो इनका रोल काफ़ी ज़्यादा है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे, रिफाइनरी का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है, रिफाइनरी का 28.04% का कंट्रीब्यूशन है। फिर उसी प्रकार से रिफाइनरी के बाद में जो दूसरा है वो है इलेक्ट्रिसिटी 19.85% के साथ, देन स्टील 17.92% के साथ। तो ये बेसिकली इनका वेटेज है, ठीक है, कितना रोल है इन इंडस्ट्रीज़ का। तो ये 8 मेन कोर इंडस्ट्रीज़ आपको देखने को मिलती हैं। तो इस आर्टिकल में बताया जा रहा है कि फरवरी के महीने में, जो हमारा पिछला महीना था, उस पिछले महीने में नेचुरल गैस, सीमेंट और कोल इंडस्ट्री जो है यहाँ पर डबल डिजिट से ग्रोथ हुई है। और ये जो ग्रोथ हुई है इन तीनों इंडस्ट्रीज में, वो पिछले 3 महीनों के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है। क्लियर? लेकिन इसमें ही ये तो 3 इंडस्ट्री अलग कर दी, बाकी जो फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है ये ऐसी इंडस्ट्री है जहां पर अभी भी गिरावट देखने को मिली।
ये वो इंडस्ट्री है जहां पर 9.5% के आसपास यहां पर दोस्तों एक फॉल, एक डिक्लाइन देखने को मिला है। प्लस जो हमारी यूनियन गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, इनका यहाँ पर पूरा फोकस यही है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, बड़े बड़े टारगेट्स हैं, उसको यहाँ पर सेट करना। बट जिस बेसिस पर अगर आप देखोगे जो आउटपुट ओवरऑल ग्रोथ है, यानी भारत के जो टोटल 8 कोर सेक्टर्स है इसकी ओवरऑल जो ग्रोथ है दोस्तों वो यहाँ पर पिछले 3 महीने में हाईएस्ट है, 6.7% के आसपास फरवरी के महीने में। बाकी चार्ट ऊपर नीचे होता रहता है, तो इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। अब सवाल यह है कि क्या ये परसेंटेजेस हमें ध्यान रखनी है? कभी नहीं, ये परसेंटेजेस कभी नहीं ध्यान रखनी होती, एग्जामिनेशन में दोस्तों नहीं पूछी जाएंगी, ये हमेशा बदलती रहती हैं। इकॉनमी के अंदर में हमेशा कॉन्सेप्ट्स इंपॉर्टेंट होते हैं, ध्यान रखिएगा। जैसे यहाँ पर इस आर्टिकल में ना 8 कोर सेक्टर हो गया पहला पॉइंट। दूसरी चीज़ अगर कुछ पढ़नी है एग्जामिनेशन के लिए तो वो पता होना चाहिए इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, जिसको बोलते हैं आईआईपी। तो इन 8 कोर सेक्टर्स को पूरी तरह से एनालाइज करके एक इंडेक्स रिलीज होता है आईआईपी करके दोस्तों, तो ये आईआईपी पता होना चाहिए आपने, यहीं से क्वेश्चन बनेगा और इवन UPSC पूछ भी चुका है यहाँ से। तो क्या होता है आईआईपी, आओ मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ। ये पर्टिकुलर एक इंडिकेटर है, एक, एक इंडेक्स है। ये क्या करता है, एक इंडिकेटर का काम करता है, यानी हमें बताता है कि हमारी इकॉनमी के अंदर स्पेशली जो इंडस्ट्रीज हैं, जो 8 मेन इंडस्ट्रीज हैं, उसमें किस प्रकार का बदलाव हो रहा है, उसका प्रोडक्शन किस तरीके से चेंज हो रहा है। अब पहला क्वेश्चन जो पूछा जा सकता है कि भाई ये बताओ ये इंडेक्स को रिलीज कौन करता है, तैयार कौन करता है, तो उसको कंपाइल और पब्लिश किया जाता है हर महीने, और कंपाइल पब्लिश करने का काम है सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन का। और ये ऑर्गेनाइजेशन दोस्तों अकेली नहीं है, ये ऑर्गेनाइजेशन खुद ministry of statistics and programme implementation के अंडर में आती है। ठीक है, अब जो ये आईआईपी है ये क्या करता है, इंडिया के जो इंडस्ट्रियल ग्रुप्स हैं उनका जो ग्रोथ रेट है उसको दर्शाने का काम करता है। क्लियर। अब सवाल ये भी है कि हम इस इंडेक्स का करेंगे क्या, अगर हमें ग्रोथ पता चल भी रही है तो उसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो दोस्तों आपके लिए ना हो लेकिन सरकारी एजेंसीज के लिए बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, वो नई नई नीतियां पॉलिसीज लेकर आते हैं, तो अपनी पॉलिसीज को वो इस तरीके से सेट कर सकते हैं ग्रोथ को देख के, इंडस्ट्रियल ग्रोथ को देखकर। तो यह आईआईपी हमेशा से बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। इवन यहाँ पर अगर आप देश की जीडीपी को कैलकुलेट कर रहे हो, है ना, जिस ये ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट ऑब्वियसली बात है, जो इकॉनमी के कंट्रीब्यूशन में इकॉनमी का कैलकुलेशन हो रहा है, तो वहाँ पे हम इन ग्रोथ को चेक कर सकते हैं, तो वहाँ पर भी एक रेलिवेंट रोल होता है इसका। क्लियर। अब देखो UPSC ने एक बार 2015 में एक सवाल पूछ लिया था कि जो index of 8 core industries हैं इनमें से सबसे ज़्यादा वेटेज किसका है, जो नीचे ऑप्शन में दिए गए हैं, कोल का, इलेक्ट्रिसिटी का, फर्टिलाइजर का या प्रोडक्शन का। तो 2015 के बेसिस पर अगर हम देखें तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का सबसे ज़्यादा वेटेज आपको देखने को मिल जाएगा।
ठीक है, मतलब इन चारों के हिसाब से। वैसे रिफाइनरी भी अगर इसमें होता तो रिफाइनरी टॉप पर आ जाता। अभी मैंने आपको बताया ना कौन सी इंडस्ट्री का कितना वेटेज है, परसेंटेजेस आगे लिखे हुए हैं, तो इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर सेकंड नंबर पे था। अगर इसमें रिफाइनरी होता तो रिफाइनरी आ जाता, बट ये भी यहाँ पर चेंजेस होते रहते हैं इसमें। चलिए आगे आते हैं। ना आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसा अभी हमने आर्टिकल डिस्कस किया आज के अखबार का, इस आर्टिकल को निचोड़ के पढ़ना या एग्जाम में क्या चीज़ें आएंगी उसके ऊपर ध्यान देना। तो केवल आर्टिकल रेलिवेंट नहीं, आर्टिकल एक जरिया है पढ़ने का, लेकिन क्या पढ़ना है इसके पीछे का ये डेटा, ये सारा डेटा दोस्तों यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे तैयार करके एक प्रिंटेबल फॉर्म के पीडीएफ में इस ग्रुप में दिया जाता है। एक ऐसा पीडीएफ जिसका आप आराम से प्रिंट आउट वगैरह निकलवा सकते हो, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में होता है। दूसरी बात, इस ग्रुप में सारा कंटेंट आपका सिक्योर हो जाता है। कहने का मतलब है आपको स्टोर करने की दिक्कत नहीं पड़ेगी, है ना। कई बार स्टोरेज के इश्यूज होते हैं भाई, पीडीएफ इकट्ठे करते करते परेशान हो जाते हैं, वो दिक्कत सब खत्म, क्योंकि ग्रुप में सारा कंटेंट डेट वाइज पड़ा हुआ है। किसी भी तारीख का पीडीएफ उठाओ, डाउनलोड करो, पढ़ो, डिलीट करो, अनलिमिटेड ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल है। ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access, या जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप इतना रुपए में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। गारंटी है कुछ दिनों बाद अमाउंट रिकवर हो जाएगा, लेकिन बेनिफिट्स फिर भी मिलते रहेंगे। ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group. इस प्रकार का मैसेज करना है, वहाँ पे आपको रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डेमो वीडियो का लिंक भी आपको मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कीजिएगा कि आखिरकार मुझे बेनिफिट्स किस तरीके से होंगे। अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। क्लियर? बाकी प्लीज़ यार मेक श्योर क्या करो, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दिया करो। छोटा सा टारगेट होता है हमारा 5000 लाइक्स का, जिसको आप सपोर्ट कर सकते हो। बहुत मेहनत लगती है इन वीडियोस को क्रिएट करने में, स्पेशली इस प्रेजेंटेशन को मेंटेन करने में। चलिए एक और टॉपिक आज के अखबार में पेज नंबर थ्री या फोर पर आपको मिल जाएगा। जीएस पेपर नंबर टू सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बात हो रही है सरकार ने अभी अफ्सपा एक्ट को बढ़ा दिया है नागालैंड और आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों में। आंध्र प्रदेश नहीं, सॉरी, अरुणाचल प्रदेश। तो अगर हम लोग मैप को देखें तो ये नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश कहाँ पर है? दोनों हमारे नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट्स हैं, ठीक है। जब बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट की तो ये वाला पोर्शन दोस्तों हमारा नॉर्थ ईस्ट का है, क्लियर। ये ऊपर आपको अरुणाचल प्रदेश देखने को मिलेगा। अरुणाचल प्रदेश से के नीचे आपको ये ग्रीन कलर में नागालैंड नजर आएगा, ठीक है। दोनों का जो बाउंड्री है वो भी आपस में शेयर होता है। पीछे म्यांमार है, ऊपर चाइना है। अब होता क्या है कि इन एरियाज में अफ्सपा एक्ट लगा हुआ है। अब अफ्सपा क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म है armed forces special powers act. नाम से पता चल गया जो यहाँ पे आर्म्ड फोर्सेस है, हमारी मिलिट्री है, है ना, उनको कुछ स्पेशल पावर्स मिल जाती हैं जिससे उनकी ताकत बढ़ जाती है।
तो वो जो एक्ट यहाँ पे लगा हुआ है दोस्तों, उस एक्ट को और एक्सटेंड कर दिया गया है, आगे के लिए बढ़ा दिया गया है नागालैंड के कुछ हिस्सों में और अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में। कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है? बाकी छः महीने के लिए और बढ़ा दिया गया है। अब किस किस जगह पर लगाया गया है वो पढ़ने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे कुछ अलग अलग डिस्ट्रिक्ट जगह के नाम दिए गए, वो एग्जाम में आपको हेल्प नहीं करेगा। एग्जाम में जो चीज़ हेल्प करेगी वो है डायरेक्ट मुद्दा, ये अफ्सपा एक्ट है क्या, कैसे काम करता है, क्या पावर्स मिलती हैं आर्म्ड फोर्सेस को, कैसे एक्ट को लागू किया जाता है, दिक्कतें क्या हैं इस एक्ट में, ये जानना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। और उसके लिए परेशान ना होइएगा, हर एक एस्पेक्ट में बहुत आराम से आपको सिंपल शब्दों में समझाने की कोशिश करूंगा, बस कंसंट्रेशन के साथ में चीज़ों को सुनते हुए चलना। चलिए armed forces special powers act को जानते हैं। पहले इसका बैकग्राउंड समझते हैं, इस एक्ट की शुरुआत कैसे हुई यह भी तो जानना जरूरी है, या केवल सीधा पढ़ना शुरू कर दें। पहले जानते हैं इतिहास क्या है इसका। तो दोस्तों ये जो पूरा कानून है ना, ये कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों के ज़माने का ही एक ऐसा कानून है जिस जिससे मैच खाता है ये। तो ब्रिटिश एरा के समय पर अगर आप देखोगे तो जो प्रोटेस्ट हुआ करते थे, बड़े बड़े लोग अगर सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट करते थे ना क्विट इंडिया मूवमेंट के समय पर, तो ऐसा ही कानून अंग्रेज़ों के समय पर भी था जो प्रोटेस्ट को रोकने का काम करता था। ठीक है, तो उसी चीज के ऊपर बेस्ड जो अफ्सपा एक्ट है दोस्तों, इसको लाया गया था और इसको चार ऑर्डिनेंस के बेसिस पर लाया गया 1947 में। लेकिन होता क्या है, बाद में जो ये ऑर्डिनेंसेस थे इनको रिप्लेस कर दिया गया एक कानून के माध्यम से, तो एक प्रॉपर कानून आ गया 1948 में। और जो प्रेजेंट लॉ है दोस्तों, आज के समय का लॉ आपको देखने को मिलेगा अफ्सपा वाला, वो स्पेशली नॉर्थ ईस्ट के अंदर में ज़्यादा इफेक्टिवली काम करता है, ज़्यादा इफेक्टिवली नॉर्थ ईस्ट के लिए लेकर आए थे हम। फिर उसके बाद में जो ये नॉर्थ ईस्ट है ना, इसमें यहाँ पर इस एक्ट को इंट्रोड्यूस किया गया। स्पेशली यहाँ पर कह सकते हो कि नॉर्थ ईस्ट में जब ये एक्ट लेकर आए वो 1958 का समय था, तो पार्लियामेंट यहाँ पर 1958 में नॉर्थ ईस्ट के अंदर में इस एक्ट को लेकर आती है, उस समय के जो होम मिनिस्टर थे जीबी पंत साहब, उनके थ्रू। फिर स्टार्टिंग में जब केवल नॉर्थ ईस्ट के लिए एक्ट लेकर आया गया तो ये अफ्सपा के नाम से नहीं जाना जाया करता था। ये स्टार्टिंग में दोस्तों armed forces Assam and Manipur special power act के नाम से जाना जाया करता था, क्योंकि असम और मणिपुर में ही लगाया गया था केवल 1958 में। फिर क्या हुआ, धीरे धीरे अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड को भी इस एक्ट में कवर किया गया, तो नाम इसका बदल दिया गया, तब इसका नाम अफ्सपा कर दिया गया। क्लियर, ये इसका बैकग्राउंड समझ में आया। अब इस एक्ट के बारे में जानते हैं कि इस एक्ट की ताकत क्या है। तो ये जो एक्ट है दोस्तों, यहाँ पर ये कह सकते हो कुछ एक्सक्लूसिव पावर्स देता है हमारे आर्म्ड फोर्सेस को, सेंट्रल आर्म्ड फोर्सेस को, जो बॉर्डर पर हमारी फोर्सेस तैनात हैं वहां पर, उन स्टेट्स में जो फोर्सेस मिलिट्री प्रेजेंट है, उनको एक एक्सक्लूसिव पावर देने का काम करता है ये एक्ट। स्पेशली वो एरियाज जो डिस्टर्ब्ड एरियाज कहलाते हैं। ध्यान रखिएगा, सभी जगह पर यह लागू नहीं होता, जो डिस्टर्ब्ड एरिया होता है वहां पे एक्ट को लगाया जाता है। डिस्टर्ब्ड एरिया यानी बहुत दंगे हो रहे हैं, लड़ाइयाँ हो रही हैं, है ना, बड़े बड़े राइट्स हो रहे हैं, संभालना बहुत मुश्किल है, कुछ काम नहीं हो पा रहा है प्रॉपर, तो वहां पर फोर्सेस को ताकत दे देना ताकि फोर्सेस उन दंगों को रोक सके।
और पता है ताकत क्या है? ताकत यह है कि फोर्सेस किसी को भी मार सकती हैं, किसी को भी, और इसका जवाब नहीं देना पड़ेगा। किसी को भी मार सकती हैं, अरेस्ट कर सकती हैं, उनकी जगह पर इन्वेस्टिगेशन कर सकती हैं बिना किसी वारंट के, बिना किसी यहाँ पर आप कह सकते हो कि रोक टोक के। इनको एक प्रोटेक्शन मिल जाता है दोस्तों इस एक्ट के माध्यम से। तो एकदम से इतनी पावर कि भाई किसी को जान से मार देना, यह है अफ्सपा एक्ट। और जो ये लॉ है इसको सबसे पहली बार 1958 में लेकर आया गया, स्पेशली जो नागास थे, है ना, वहां पे जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही थी उनको डील करने के लिए। अब जो ये एक्ट है इसके अंदर कुछ बदलाव किया गया, बाद में 1972 में अमेंडमेंट हुआ, और 1972 में अमेंडमेंट होने के बाद में जो ये पावर्स थी कि भाई एक एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया कैसे डिक्लेयर किया जाए, ये स्टार्ट किया गया, ठीक है। और मैं आपको बताऊं दोस्तों, कई सारे स्टेट्स में ऑलरेडी लंबे समय से ये एक्ट लगा हुआ था। त्रिपुरा के अंदर में 2015 में एक्ट खत्म होता है, मेघालय में 27 साल तक ये लगा हुआ था, तो ये खत्म होता है 1 अप्रैल 2018 में। लेकिन सभी जगह से खत्म नहीं हुआ है, त्रिपुरा मेघालय से खत्म हो गया, लेकिन अभी भी दोस्तों ये जो एक्ट है असम, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश के काफ़ी सारे हिस्सों में लगा हुआ है। अभी हमने पढ़ा नागालैंड अरुणाचल प्रदेश में तो ये एक्ट बढ़ा दिया गया है, है ना, ये आप यहाँ पर देख पाओगे, ये दोनों स्टेट्स हैं। अब बात आती है यहाँ पर इस एक्ट को लेकर कंट्रोवर्सी बहुत ज़्यादा हुई है। कई बार महिलाओं ने बहुत प्रोटेस्ट किए हैं दोस्तों, बहुत प्रोटेस्ट हुए, मांग उठी है, कई लोगों ने यहाँ पर अनशन किया है कि भाई इस एक्ट को हटाया जाए। रीज़न क्या है? Number one reason is human rights violation, क्योंकि सीधा सीधा यहाँ पर यह एक्ट सोल्जर्स को इतनी सारी पावर दे देता है कि किसी को अरेस्ट कर सकता है बिना किसी वारंट के, किसी को मार सकते हैं। तो ये पावर्स बहुत ज़्यादा हैं। और ये जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स है दोस्तों, इन पावर्स के तहत कई बार फेक एनकाउंटर्स हो जाते हैं। कई बार इनके ऊपर, सोल्जर्स के ऊपर फेक एनकाउंटर्स के इल्ज़ाम भी लगे हैं। आपको पता होगा 2021 का या 22 का दिसंबर का महीने में एक जो गाड़ी आ रही थी उसमें यहाँ पर उन्होंने अटैक कर दिया था सोल्जर्स ने। उन्हें लगा कि भाई ये कह सकता हूँ प्रॉब्लम क्रिएट करने वाले हैं, है ना, लेकिन हुआ क्या, नॉर्मल लोग थे। तो ऐसे कई बार ऐसे बड़े बड़े बवाल हुए हैं दोस्तों। तो इससे क्या हो रहा है, जो मानव अधिकार है उनका वॉयलेशन हो रहा है, सिक्योरिटी फोर्स उनका वॉयलेशन कर रही है, डिस्टर्ब कर रही हैं और ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। तो इस वजह से लोगों की मांग है कि भाई इससे तो और प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है तो इसको हटाया जाए, इसलिए प्रोटेस्ट हुआ। दूसरा यहाँ पे इसके खिलाफ क्यों है, recommendation of Jeevan Reddy committee. दोस्तों बात है नवंबर 2004 की। हमारी केंद्र सरकार ने 5 मेंबर की एक कमेटी को अपॉइंट किया और एक कमेटी बनाई जिसको हेड कर रहे थे बीपी जीवन रेड्डी साहब। उन्होंने इस पूरे अफ्सपा एक्ट के जितने प्रावधान थे, प्रोविजंस थे, उनको रिव्यू करने का काम किया। फिर इस कमेटी ने अपने कुछ राय दी, रिकमेंड किया। रिकमेंड करते हुए उस कमेटी ने सीधा सीधा बोल दिया, भैया इस एक्ट को हटा दो, इसको रिपील कर दो।
ठीक है, और इसके कुछ यहाँ पर जो प्रावधान है इसको आप सीधा अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट में डाल दो और यूपीए लगा सकते हो, ये ये वाला एक्ट मत लगाओ। अब अनलॉफुल एक्टिविटीज क्या है आपको पता है भाई, जो भी गैर कानूनी काम है या स्पेशली इंडिया की सिक्योरिटी के खिलाफ में कोई काम कर रहा है, पीस के खिलाफ में कोई काम कर रहा है, तो उसको अरेस्ट करने का काम किया जाता है। तो ये जो पावर्स दी जा रही है फोर्सेस को वो बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा हो रही है अफ्सपा एक्ट के अंदर में, ऐसा यहाँ पर इस कमेटी ने रिकमेंड किया है ऑलरेडी। तो ये बेसिकली एक और कंट्रोवर्सी इस एक्ट के तहत आपको नजर आएगी। फिर एक और कंट्रोवर्सी है वो है सेकंड एआरसी रिकमेंडेशन। उस कमेटी ने अपने रिकमेंडेशन दिए, लेकिन दूसरा दोस्तों एआरसी रिकमेंडेशन भी आया। हुआ क्या, एआरसी क्या है? यह है एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन। आपको एआरसी की रिपोर्ट पढ़नी पड़ती है UPSC के लिए, पता होगा। तो जो पांचवी रिपोर्ट थी सेकंड एआरसी की पब्लिक ऑर्डर के लेकर, उन्होंने वहां पर रिकमेंड किया, उन्होंने भी यही रिकमेंड किया कि भैया इस एक्ट को हटा देना चाहिए। क्यों? लेकिन हुआ था क्या है दोस्तों, ये जितने भी रिकमेंडेशन आए कमेटी के, इनके इन रिकमेंडेशन को लागू ही नहीं किया गया, सुना ही नहीं इन रिकमेंडेशन को। तो ये कंट्रोवर्सीज थी इस लॉ को लेकर। अब सुप्रीम कोर्ट के पॉइंट ऑफ व्यूज क्या है, जरा ये भी जान लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों यहाँ पर अफ्सपा एक्ट को सही ठहराया 1998 में एक जजमेंट के दौरान। होता यह है कि सुप्रीम कोर्ट ये बोलता है कि जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, पहली बात सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू ये मैटर उठा है ना, सुप्रीम कोर्ट ने इस मैटर को देखा और बोला कि देखो आप लगा सकते हो लेकिन एक लिमिटेड ड्यूरेशन के लिए, ऐसा नहीं आप सत्ताईस सत्ताईस साल तीस तीस साल तक लगा दिया, नहीं, उसका एक ड्यूरेशन होना चाहिए। सपोज छः महीने की एक्सपायरी हो जाए, छः महीने तक लगाकर मामला जब शांत हो जाए तो उसको हटा दो, ठीक है। तो अफ्सपा कहता है जो ये पावर्स दी जा रही हैं दोस्तों, इन पावर्स का बहुत कम से कम इस्तेमाल करना होगा हमारे सोल्जर्स को, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला था। भाई अच्छी तरीके से काम हो जाए, कम से कम फोर्स का इस्तेमाल करके, तो वो ज़्यादा बेटर है, ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं क्रिएट होंगी। तो ये था पर्टिकुलर इशू। अब आप देख पाओगे इस मैटर को डिटेल से पढ़ना इतना ज़्यादा ज़रूरी था कि UPSC ने मेंस में 2015 में एक प्रश्न पूछा इसी एक्ट को लेकर। प्रश्न ये था, जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं वो लगातार हाईलाइट कर रहे हैं कि जो ये अफ्सपा एक्ट है ये एक ड्रैकोनियन एक्ट है, ज़बरदस्ती का कानून है, जिसकी वजह से बहुत सारे ह्यूमन राइट अब्यूजेस किए जा रहे हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए। तो आखिरकार कौन सा सेक्शन अफ्सपा एक्ट का जो एक्टिविस्ट इसको अपोज कर रहे हैं, ये क्वेश्चन 2015 में पूछा गया। आप चाहो तो इस क्वेश्चन का उत्तर लिख सकते हो। तो मेंस का क्वेश्चन मैं आज आपको दे रहा हूँ, पिछले कुछ समय से नहीं दिया था, चलो आज से शुरू करते हैं। आज ये क्वेश्चन का आंसर आप लिखो, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर लिखने के बाद में कहाँ पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पर जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, जहाँ पे ऑलरेडी 78,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं।
आप भी अपने आंसर्स को लिखकर सबमिट कर सकते हो। सबमिट करने के साथ साथ छोटा सा काम और करिएगा, एटलीस्ट सभी लोग एक दूसरे के दो दो आंसर्स को रिव्यू कर लें, जिससे फ़ायदे होंगे, आपको भी कुछ फ़ायदे मिल जाएंगे, कुछ बेनिफिट्स मिल जाएंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल जाएंगे, सामने वाले की मिस्टेक आप बता सकोगे, तो इससे कोऑपरेटिव वे में काम हो पाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आप इसका आंसर लिखना शुरू कीजिए। चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। आज के अखबार में एक और टॉपिक प्रेजेंट है, स्पेशली टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट के ऊपर में, साइंस वाले सेक्शन पे। तो जीएस पेपर नंबर 2 हेल्थ से आप इसको लिंक कर सकते हैं। यहाँ पे इस आर्टिकल में बताया जा रहा है जो टीबी है, ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबरक्लोसिस को पूरी तरह से खत्म करना हमारे लिए अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अब वो प्रॉब्लम क्यों है, कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, यहाँ पे राइटर ने समझाया है, कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स मेंशन किए हैं, वो पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों जो हम रेगुलर बेसिस पर पढ़ते हैं, ज़रा टीबी टीबी के बारे में जान लेते हैं। ये ट्यूबरक्लोसिस क्या है, कितनी बड़ी बीमारी है, क्योंकि अगर बेस क्लियर होगा तो आपको ये एडिटोरियल पढ़ने में मज़ा आएगा, लेकिन अगर टीबी नहीं पता होगा तो फिर मामला ख़त्म है। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ बेसिक इन्फॉर्मेशन जहाँ जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, फिर मैं आपको सीधा सीधा ये बता दूंगा कि राइटर वहाँ पे क्या कहना चाहते हैं, क्यों यहाँ पे टीबी से लड़ना हमारे लिए काफ़ी मुश्किल होता चले जा रहा है। तो दोस्तों जब बात करते हैं ट्यूबरक्लोसिस की, तो जो बीमारी है ये होती है एक बैक्टीरिया की वजह से, एक बैक्टीरियम जिसको बोलते हैं माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। ये बीमारी या फिर ये जो बैक्टीरिया है ये बिलोंग करता है माइकोबैक्टीरिया के ही फैमिली के फैमिली से। और दोस्तों ये जो माइकोबैक्टीरिया है ना, ये टीबी के साथ साथ लेप्रोसी जैसी बीमारी जो है इसको भी इंसान के अंदर बढ़ाने में माना जाता है। इंसान में जो टीबी है, अगर किसी इंसान को टीबी हो जाए तो ज़्यादातर उसके जो फेफड़े हैं वो पूरी तरह से अफेक्ट हो जाएंगे, फिर धीरे धीरे करके उसके दूसरे ऑर्गन्स को वो अफेक्ट करना शुरू करता है। और टीबी बहुत पुरानी बीमारी है, स्पेशली यहाँ पर इजिप्ट के अंदर 3000 बीसी के समय पर भी टीबी के कुछ कह सकते हो कि स्टेन्स वहाँ पर नजर आए, तो वहाँ पर भी देखने को मिला करता था। अच्छी बात है, बीमारी को ठीक किया जा सकता है, क्यूरेबल डिजीज़ है। एक समय पर टीबी जानलेवा बीमारी के तौर पर देखने को मिलता था, लोग डरते थे, लेकिन आज इसका ट्रीटमेंट अवेलेबल है। अब बात आती है ट्रांसमिशन की। दोस्तों एक दिक्कत वाली बात यह है कि अगर किसी इंसान को टीबी है तो वह दूसरे नॉर्मल पर्सन को यह बीमारी फैला सकता है। मान लो एक व्यक्ति है जो कि इस प्रॉब्लम से गुजर रहा है, वो किसी नॉर्मल व्यक्ति के सामने खांस दे, छींक दे, थूक दे, तो उसके जो जर्म्स है वो एयर में आ जाएंगे, और वो एयर के जर्म्स अगर नॉर्मल पर्सन के कांटेक्ट में आ जाएं तो वो टीबी की बीमारी उसको भी हो सकती है। फिर बात आती है सिम्टम्स यानी लक्षण की। तो जो कॉमन लक्षण है टीबी के, उसमें कफ आपको देखने को मिलेगा, कई बार खून आने लगता है, चेस्ट में पेन होने लगता है, शरीर काफ़ी कमज़ोर हो जाता है, वज़न कम हो जाता है, बुखार, रात में पसीने, ये सब। फिर बात आती है ग्लोबल एफर्ट्स की। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कुछ इनिशिएटिव लॉन्च करे इस टीबी को ख़त्म करने के लिए। फाइंड ट्रीट ऑल एंड टीबी करके कैंपेन स्टार्ट किया। और ध्यान रखिएगा, दुनिया में जितने भी ट्यूबरक्लोसिस के केसेस हैं उसकी एक रिपोर्ट आती है, ग्लोबल ट्यूबरक्लोसिस रिपोर्ट। इस रिपोर्ट को रिलीज करने का काम भी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ही करता है।
बाकी इंडिया ने अपने कई सारे एफर्ट्स लगाए हैं इस बीमारी को ख़त्म करने के लिए। For example national strategic plan लेकर आया गया था ट्यूबरक्लोसिस को एलिमिनेट करने के लिए, ख़त्म करने के लिए 2017 में, जिसका टारगेट है 2025 तक इस बीमारी को ख़त्म करना। इसी प्रकार से निक्षय इकोसिस्टम, निक्षय पोषण योजना, टीबी हारेगा देश जीतेगा कैंपेन। और आज के समय पर दो वैक्सीन हमारे पास में अवेलेबल हैं जो टीबी की बीमारी को ठीक कर सकती है। और ध्यान रखिएगा, हर साल वर्ल्ड टीबी डे भी सेलिब्रेट किया जाता है 24 मार्च को। तो अब की बार भी 24 मार्च को टीबी को लेकर बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स पब्लिश हुए थे, क्योंकि रिसेंटली जो टीबी डे है वो यहाँ पर सेलिब्रेट किया गया, ऑब्जर्व किया गया, बेसिकली ऑब्जर्वर ज़्यादा सही रहेगा। अब बात यह है कि इंडिया में जो टीबी के इतने सारे केसेस है उसके पीछे के कई सारे रीजंस आपको नजर आएंगे, क्योंकि ज़्यादातर इंडियंस में क्या है, उनको ये नहीं पता चलता उनको टीबी है। टीबी हो जाती है लेकिन लक्षण का पता नहीं लगा पाते। डॉक्टर्स भी बहुत, मतलब टीबी को ना डायग्नोस करने का लिए, यानी कि उस, उस बीमारी का पता लगाने के लिए जो टेस्ट्स अवेलेबल हैं वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टेस्ट नहीं है हमारे पास में। और दोस्तों इस बेसिस पर कई सारे केसेस आपको देखने को मिल जाते हैं इंडिया में जो अनरिपोर्टेड हैं। हो सकता है उस इंसान को टीबी हो लेकिन उसको पता नहीं है, लक्षण भी दिखाई दे रहे हैं, उसकी नॉलेज नहीं है। डॉक्टर्स भी कई बार यहाँ पे उसको डायग्नोस नहीं कर पाते हैं। ये प्रॉब्लम है सबसे बड़ी, जिस चक्कर बीमारी लेकर इंसान घूम रहा है और दूसरे इंसानों में वो फैलाता हुआ नजर आएगा। ठीक है, दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि टीबी को टेस्ट करना या इसका डायग्नोस करना, इसका पता लगाना, ये हमारे लिए थोड़ा मुश्किल है। ठीक है, हमारे पास में एक्यूरेट और अफोर्डेबल कह सकते हो टेस्ट अवेलेबल नहीं है। और कई बार क्या होता है, इंसान बहुत एक्स्ट्रा दवाइयाँ ले लेता है, एंटीबायोटिक्स ले लेता है बैक्टीरिया को ख़त्म करने के लिए, तो उसकी वजह से बॉडी के अंदर में जो टीबी डेवलप हो जाता है वो ड्रग रेजिस्टेंट होता है, यानी कि उस पर दवाइयों का कोई भी असर नहीं हो रहा है। फिर उसके बाद एक जो योजना स्टार्ट की है, निक्षय पोषण योजना, यहाँ पर भी इसको, इस योजना को इम्प्लीमेंट करने में कई सारे इश्यूज आपको देखने को मिले। कई सारे ऐसी योजना स्टार्ट है जहाँ पर पैसा तो दिया जा रहा है पेशेंट्स को, लेकिन केवल बहुत कम पाँच सौ रुपये केवल दिए जा रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं यहाँ पर प्रॉब्लमेटिक होता हुआ नजर आएगा, जिस वजह से टीबी के जो केसेस है वो इंडिया में इंक्रीज होते हुए नजर आएंगे। बाकी ट्यूबरक्लोसिस का जो ट्रीटमेंट है वो क्या क्या है भाई, टीबी सो टीबी को ठीक करने के लिए कुछ दवाइयाँ आती हैं, ड्रग्स हैं, एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स आपको नजर आएंगी, है ना। अच्छा, अच्छा मील बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भाई, आपकी जो डाइट है उसका एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। आप अगर अभी से अच्छा खा रहे हो ना, अच्छा खाना फूड, अच्छा फूड खा रहे हो, तो आपको कोई बीमारी नहीं लगेगी। सिंपल सी बात है, क्योंकि आपका इम्यूनिटी स्ट्रांग रहेगा, आपके बॉडी में एनर्जी रहेगी। अगर आप तला भुना या मीठा ये सारी चीज़ें नहीं खा रहे हो तो सादा सिंपल फूड खाओ। अब दोस्तों यहाँ पर अगर वही मील हम बेकार कर दें, जंक फूड का कंजम्पशन बहुत ज़्यादा है, इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा बेकार हो चुकी है, तो छोटी से छोटी बीमारी भी आपके लिए जानलेवा है, है ना। तो मील्स का इंपॉर्टेंट रोल है, न्यूट्रिशन का इंपॉर्टेंट रोल है हमारे बॉडी में। जो हम खाते हैं वही बाहर दिखाई देता है, हमारा ब्रेन उसी तरीके से वर्क करता है।
हमारे बॉडी के ऊपर रेडिएशन उसी प्रकार से जनरेट होती हैं। ठीक है, अब बात आती है प्रोबायोटिक्स की। प्रोबायोटिक्स हैं, उसके अलावा इम्यूनो मॉड्यूलेटर्स हैं, विटामिन्स हैं, एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स हैं, ये सारी चीज़ें हैं जिसका हम यूज़ कर सकते हैं टीबी की बीमारी को कंट्रोल करने के लिए या ठीक करने के लिए। हालांकि अगर जल्दी ठीक करना है तो उसके लिए कह सकते हो टीबी ट्रीटमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इसमें कई बार जो है अलग अलग बीमार अलग अलग दवाइयाँ दी जाती है। एक एक्सपेरिमेंटल ड्रग है जिसका यहाँ पर यूज़ किया जाता है, काफ़ी अच्छी ड्रग यहाँ पर वो मानी जाती है। तो ये प्रॉब्लम क्या है या टीबी क्या है ये तो आपको जानने को मिल गया। नाउ अब आते हैं फाइनली अपने मेन पॉइंट पर। ये एडिटोरियल था जहाँ पे मेंशन किया गया है आखिरकार ये चीज़ें सही क्यों नहीं हो पा रही हैं, इसके पीछे का रीज़न क्या है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको इसके पीछे का रीज़न बताता हूँ, राइटर क्या कहना चाहते हैं। ये आप देख पाओगे, इनका कहना यहाँ पर यह है कि जो करंट स्ट्रैटेजीज हैं आज के समय पर, कहने का मतलब है कि जो हम रणनीतियाँ लेकर चल रहे हैं, हमारे पास में एक वैक्सीन है बीसीजी वैक्सीन, जिसका हम यहाँ पर यूज़ करते हैं टीबी को कंट्रोल करने के लिए, जो कि बच्चों में कई सारी प्रकार की जो टीबी है उसको ख़त्म करने का काम करती है बीसीजी वैक्सीन। लेकिन पता है प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यहाँ पर यह है न्यूट्रिशन। कई सारे फैक्टर्स ऐसे हैं जहाँ पर बोला जा रहा है कि आप प्रॉपर दवाइयाँ भी दे रहे हो, proper antibiotics, proper treatment provide करवाया, लेकिन कई बार जो व्यक्ति अंडर न्यूट्रिशन से गुजर रहा है, यानी प्रॉपर पोषण नहीं मिल पा रहा है उसके बॉडी को, वो कैसे टीबी ठीक करेगा? और इंडिया में अभी भी दोस्तों आपको पॉवर्टी देखने को मिल जाएगी, अभी भी गरीबी है, अनएम्प्लॉयमेंट है, प्लस अंडर न्यूट्रिशन के केसेस अभी अभी आपको देखने को मिलेंगे। तो अच्छा खाना ना मिल पाना, बॉडी में पोषण प्रॉपर ना होना, ये प्रॉब्लम्स कहीं ना कहीं सीधा सीधा कह सकते हो इम्पैक्ट करती हैं एक इंसान को, उसके इम्यूनिटी के ऊपर में। दवाई उसी प्रकार से उसके बॉडी पे काम कर पाएगी, समझ गए? तो इंडिया का जो कंट्रीब्यूशन है वो भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अगर आप देखोगे दोस्तों तो दुनिया में जितने भी टीबी के केसेस हैं उसमें 31% केसेस यहाँ पे आपको बच्चों के देखने को मिलते हैं। और इंडिया रिपोर्ट 2022 के अकॉर्डिंग बोला जा रहा है बच्चे जो हैं स्पेशली जितने भी पेशेंट्स हैं नेशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम के अंदर, उसमें 6 से 7% बच्चे हैं। और इंडिया का कंट्रीब्यूशन दोस्तों बहुत ज़्यादा है। इंडिया से भी यहाँ पर कई सारे केसेस आपको देखने को मिल जाते हैं स्पेशली टीबी को देखते हुए। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। तो ये कुछ डेटा हमारे सामने आपको देखने को मिल जाए, क्लियर हो गया। चलिए आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यह है हमारा आज का Editorial Discussion. आज के Newspaper में आपको जब एडिटोरियल पेज ओपन करोगे तो कुछ आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे। अब जैसे ये देख पाओगे एक पॉडकास्ट है। अब ये पॉडकास्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि हम डिस्कशंस ऑलरेडी कर चुके हैं इलेक्ट्रल बॉन्ड्स के ऊपर में। राइटर यहाँ पे यही बात करते हैं इलेक्ट्रल बॉन्ड्स को लेकर जो अभी रिसेंटली इशू निकल कर आया है, है ना। सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से जो डिटेल्स मांगी हैं, एसबीआई ने डिटेल्स जारी की हैं, उसमें कई सारी चीज़ें दिखाई जाती हैं कि भाई किस तरीके से इलेक्ट्रल बॉन्ड्स के थ्रू जो पैसा है कंपनीज़ ने दिया है, सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ को वो पैसा मिला है। बीजेपी को सबसे ज़्यादा अमाउंट मिला है, 47 पॉइंट कुछ परसेंट के हिसाब से सारा अमाउंट यहाँ पे बीजेपी के पास में गया है। बाकी कुछ और पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके पास में भी यहाँ पर अमाउंट गया है। वो चीज़ें यहाँ पर दर्शाई गई हैं। फिर यहाँ पर आपस में डिबेट चल रही है, एक यहाँ पर इसको स्कैम बता रहा है, दूसरा यहाँ पर इसको स्कैम नहीं बता रहा है। तो इस प्रकार का पॉडकास्ट चल रहा है, हर फ्राइडे यहाँ पर ये रिलीज़ होता है। तो एग्जाम के लिए हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एग्जाम के लिए कॉन्सेप्ट इलेक्ट्रल बॉन्ड्स का इंपॉर्टेंट है, वो ऑलरेडी डिस्कशन हुआ हुआ है। इलेक्ट्रल बॉन्ड्स क्या होते हैं ये आपको बहुत डिटेल से समझाया गया है। दूसरा आर्टिकल जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है आज के समय पर या आज के न्यूज़पेपर से, वो इकलौता आर्टिकल है, वो ये वाला। हाँ बिल्कुल, इसका रोल ज़्यादा है एग्जाम के लिए। यहाँ पे बात हो रही है अंडरस्टैंडिंग इंडियाज कोल इंपोर्ट। भारत में जो कोयले का इंपोर्ट हो रहा है दोस्तों, उसको समझना हमारे लिए ज़रूरी है। कोयले का इंपोर्ट से ज़्यादा ज़रूरत है भारत को अपने इंफ्रास्ट्रक्चरल डिटेल्स को सही करना। ये बात राइटर ने खुद मेंशन किया और मैं आपको इनके पॉइंट ऑफ व्यू समझाता हूँ, मज़ा आएगा आपको जानकर कि, और मैं आपको बताऊँ थोड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट भी है यहाँ पर और थोड़ा सही भी है। जो राइटर है यहाँ पर हैं अशोक श्रीनिवासन, जो कि ऑलरेडी प्रयास ग्रुप के साथ में काम कर रहे हैं। फिर है मारिया चिरियाल, देन है रोहित। तो ये तीनों यहाँ पर एनर्जी ग्रुप से बिलोंग करने वाले पर्सनालिटीज़ हैं। इनका कहना यहाँ पर यह है कि इंडिया में जो कोल का शॉर्टेज होता है, कोयले का जो शॉर्टेज होता है ना, क्योंकि दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि अगर कोयले का शॉर्टेज हुआ तो सीधा सीधा यहाँ पर क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी जो बिजली है उसका भी कट डाउन नजर आएगा। क्योंकि बिजली बन कैसे रही है जनरली, अभी तो कोयले को जलाकर ही बिजली बनती है ना। और लास्ट ईयर साल 2023 में हमने देखा बड़े बड़े ब्लैक आउटेज के जो इश्यूज है वो नजर आए। स्पेशली अगस्त 2023 में इलेक्ट्रिसिटी का शॉर्टेज हो गया था, वो राइटर ने एक्सप्लेन किया हुआ है। राइटर यहाँ पर बोलते हैं जब बात आती है भैया इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज की, तो अभी प्रॉब्लम शुरू होने वाली है। क्यों? रीज़न यह है कि भाई अब गर्मी शुरू हो गई है, होली निकल चुकी है, अब गर्मी और भयंकर पड़ेगी। ऑब्वियस ही बात है, अप्रैल मई जून जुलाई भयंकर गर्मी पड़ने वाली है, हॉट वेदर स्टार्ट होने वाला है। तो जितनी जितनी गर्मी बढ़ेगी इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड भी उतनी बढ़ेगी। भाई कूलर, एसी, पंखा, फ्रिज, ये सारी चीज़ें यहाँ पर चलाओगे तो इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड बढ़ेगी। तो हमारे लिए यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी को मैनेज कर पाना थोड़ा सा चैलेंजिंग होने वाला है। लास्ट ईयर क्या हो गया था, लास्ट ईयर मामला अटक गया था अगस्त 2023 में। अगस्त 2023 में दोस्तों अभी तक का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिसिटी का शॉर्टेज हुआ, ऐसा राइटर का कहना है, क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा थी लेकिन बिजली कम पड़ गई। और वो जो इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज था उसके पीछे का रीज़न था पुअर मानसून होना। अब गर्मी ज़्यादा थी, लोगों ने इलेक्ट्रिसिटी डिमांड बढ़ी हुई थी, इस चक्कर में डिमांड ज़्यादा थी, सप्लाई प्रॉपर हो नहीं पाया, सप्लाई प्रॉपर नहीं हुआ, बिजली का शॉर्टेज हो गया, फिर कट डाउन करना पड़ा।
अब राइटर बोलते हैं जो ये शॉर्टेज है वो इस साल भी हो सकता है क्योंकि गर्मी शुरू हो रही है, लेकिन उस शॉर्टेज का एक बहुत अच्छा सोल्यूशन है हमारे पास में। क्योंकि आप सोल्यूशन ये देखोगे, आप ये सोच रहे होगे क्या कोयले की कमी हो गई थी क्या? दोस्तों कोयले की कमी नहीं हुई थी, कोयले को उठाकर पावर प्लांट तक जो पहुंचाया जाता है ताकि बिजली का उत्पादन किया जा सके, उसको ट्रांसपोर्ट कर जो किया जाता है उस ट्रांसपोर्टेशन की कमी थी। कोयला हमारे पास में, हमारी माइंस में फिर भी भरपूर मात्रा में अवेलेबल था, हम उसको आराम से डील कर सकते थे। लेकिन अगर हमारा ट्रांसपोर्टेशन ही सही नहीं होगा, हम कोयले को उठाकर प्लांट तक नहीं पहुंचा पाएंगे तो बिजली बनेगी कैसे? ये प्रॉब्लम है। तो राइटर ने यही बोला है कि भाई यहाँ पर सबसे बड़ा दिक्कत है लॉजिस्टिकल इशू, उसका ट्रांसपोर्टेशन करना हमारे लिए सबसे मेन प्रॉब्लम है। उसको हमने ठीक कर लिया तो सारी दिक्कतें खत्म। कई रिपोर्ट्स कह रही हैं हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा, कोयले को बढ़ाना पड़ेगा, माइंस में इंक्रीज करना पड़ेगा, ज़रूरत ही नहीं है। आप कोयला इंपोर्ट करके उसमें मिलाकर अगर आप यूज़ करोगे, कई बार जो प्लांट्स हैं वो जो पावर प्लांट्स होते हैं ना, वो कोयले को इंपोर्ट करेंगे, मिला के यूज़ करेंगे तो इलेक्ट्रिसिटी और महंगी हो जाएगी, खर्चे ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो अगर इन शॉर्टेजेस से आपने डील करना है तो सबसे बढ़िया सोर्स यहाँ पर क्या है, आपने लॉजिस्टिकल इशू को अपने रिजॉल्व करना, इस ट्रांसपोर्टेशन इशू को रिजॉल्व करना। क्योंकि राइटर ये बोलते हैं जो शॉर्टेज हुआ था अगस्त 2023 में, वो शॉर्टेज लगभग कह सकते हो 0.55% ऑफ द डिमांड का था। कहने का मतलब है कि केवल हम 0.6 मिलियन टन अपना कोयला भंडार से निकालकर उस शॉर्टेज को पूरा कर सकते थे, और हमारे पास में 30 million tons of coal already available था हमारी कोल माइंस में। तो हमारी खदानों में कोयला प्रेजेंट था, यानी कहने का मतलब है भाई 30 मिलियन टन कोयला प्रेजेंट है हमारी खदानों में, लेकिन उस जो शॉर्टेज हुआ था उस शॉर्टेज को दूर करने के लिए केवल 0.6 मिलियन टन कोयले की जरूरत थी। तो खदानों से निकालकर प्लांट तक ही तो पहुंचाना था, बट वही प्लांट तक नहीं पहुंच पाया, वही ट्रांसपोर्टेशन प्रॉपर नहीं हो पाया। क्योंकि दोस्तों प्रॉब्लम यह है कि हमारे पास में कई सारे पावर प्लांट्स ऐसे हैं जो कोयले का इस्तेमाल करते हैं बिजली का उत्पादन के लिए, वो पावर प्लांट्स कोयले की खदान के पास में ही हैं, इसलिए यहाँ पे ज़्यादातर कोयले की खदान के पास में लगाया जाता है ताकि शॉर्टेज ना हो। सीधा कोयला यहाँ से निकाला और जरी सी देर में पहुंचा दिया प्लांट में, भाई चालू करो। लेकिन कई बार प्लांट्स जो हैं ये बहुत दूर होते हैं, बहुत दूर इन कोयलों की खदानों से, तो पहुंचा पाना कोयला वहां से खनन करके निकाल कर उन प्लांट्स तक थोड़ा टिपिकल या मुश्किल हो जाता है। इंफ्रास्ट्रक्चर इश्यूज होता है, प्रॉपर रोड्स नहीं है, प्रॉपर कनेक्टिविटी नहीं है, तो वहां से गुजरना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो वहां पे अगर दोरी देरी होगी तो ऑब्वियस सी बात है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में शॉर्टेज होगा। तो राइटर यही बोलते हैं कि जितने भी पावर प्लांट्स है वो सब सेम नहीं है।
कुछ पावर प्लांट ज़्यादा बिजली उत्पादन करते हैं, कुछ प्लांट्स कम करते हैं, कुछ प्लांट्स खदानों के पास में हैं, कुछ प्लांट्स खदानों से बहुत ज़्यादा दूर हैं। तो दिक्कत है, इस शॉर्टेज को दूर करना है तो अपना ट्रांसपोर्टेशन या लॉजिस्टिकल इशू को इम्प्रूव करना, क्योंकि हम शॉर्टेज से नहीं गुजर रहे हैं, हम गुजर रहे हैं अपने इंफ्रास्ट्रक्चर इशू से। जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो है यही लॉजिस्टिक्स बॉटलनेक, समझ गए? और ये सस्ता तरीका है, इंपोर्ट करने की जो सोच रहे हो ना, उससे सस्ता तरीका यही है। आपके इंपोर्ट इस गैप को पूरा नहीं कर पाएंगे और आपको ये काम थोड़ा एफिशिएंट पड़ेगा। आपने बस खाली अपना थोड़ा ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर इंप्रूव कर लिया तो ये दिक्कतें नहीं होंगी, क्योंकि आपकी खदानों में प्रेजेंट है कोयला लेकिन आप तक पहुंच नहीं पा रहा है। क्लियर हो गया? अब दोस्तों यहाँ पे लगातार हम कोयले की बात कर रहे हैं तो ज़रा कोयले के बारे में कुछ फैक्चुअल डेटा को भी पढ़ लेते हैं। कोयला एक प्रकार का फॉसिल फ्यूल है, सभी को पता है, जो कि आपको सेडिमेंट्री रॉक की फॉर्म में मिलता है। कोयले को हम ब्लैक गोल्ड के नाम से भी जानते हैं। हमारे लिए एक काला सोना भी है ऑब्वियसली, क्योंकि एक बहुत बड़ा सोर्स ऑफ एनर्जी है जो कि सभी जगह पर अवेलेबल है। हम इसको एज अ डोमेस्टिक फ्यूल इस्तेमाल कर रहे हैं। कोयले का इस्तेमाल कहाँ नहीं हो रहा है, सभी इंडस्ट्रीज में हो रहा है। आयरन, स्टील, स्टीम इंजन, सभी जगह पर बिजली का उत्पादन करने के लिए भी यहाँ पर कोयले का यूज़ हो रहा है। इलेक्ट्रिसिटी जो हम कोयले से जनरेट करते हैं उसको थर्मल पावर बोलते हैं, सबको पता होगा। कोयले के जो सबसे बड़े उत्पादक हैं पूरे दुनिया में, उसमें देखोगे China, US, Australia, Indonesia, even India भी यहाँ पर आता है, जो सबसे बड़े प्रोड्यूसर हैं कोयले के। इंडिया में अगर आप देखोगे तो कोयले की कई सारी खदानें हैं, कई सारी माइन हैं। कुछ खदानें बहुत पुरानी हैं, गोंडवाना के समय की, तो गोंडवाना कोलफील्ड्स है वो 250 मिलियन साल पुरानी खदानें हैं। वो कहाँ कहाँ पर हैं? तो दोस्तों हमारे देश में जितने भी कोयले की खदान है उसका 98% गोंडवाना कोलफील्ड्स ही हैं। और वो कोयला जो होता है गोंडवाना के समय का, वो कोयला सुपीरियर है, क्वालिटी वाला कोयला है। और ये वाला कोयला ज़्यादातर झारखंड, वेस्ट बंगाल के अंदर जो दामोदर है वहाँ पर देखने को मिलेगा। इस प्रकार की खदानें महानदी में आपको नजर आएंगी, छत्तीसगढ़, ओडिशा के पास, गोदावरी हो गया, नर्मदा वैलीज हो गई, यहाँ पर आपको ज़्यादातर खदानें देखने को मिलेंगी। दूसरी प्रकार की जो कोलफील्ड्स भारत में देखने को मिलती हैं वो है टर्शरी कोलफील्ड्स। ये 15 से 60 मिलियन साल पुरानी है और इस वाली खदानों से जो कोयला निकाला जाता है उसमें जो कार्बन कंटेंट है वो थोड़ा कम होता है, लेकिन उसमें सल्फर और मॉइस्चर ज़्यादा प्रेजेंट होता है। तो जो टर्शरी कोलफील्ड्स होती हैं वो अगर आप देखोगे तो हमारे निचले हिस्से या फिर आप कह सकते हो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है, असम, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, है ना, उसके अलावा वेस्ट बंगाल, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, केरला, ये वो स्टेट्स हैं जहाँ पर आपको ये टर्शरी वाली कोलफील्ड्स आपको नजर आएंगी। और जब हम कोयले की बात करते हैं तो हमें कोयला मिलता है ना दोस्तों, वो चार प्रकार का होता है। चार प्रकार से आप उनको क्लासीफाई कर सकते हो। एक होता है एंथ्रेसाइट। क्या? एक होता है आपका एंथ्रेसाइट, ध्यान रखिएगा। तो एंथ्रेसाइट में आपको यहाँ पर नजर आएगा 80 टू 95% कार्बन प्रेजेंट होता है, क्योंकि कोयला वही सबसे बेहतरीन है जिसमें कार्बन सबसे ज़्यादा है, है ना। और अगर कार्बन कम होगा तो कोयला एनर्जी कम जनरेट करेगा। लेकिन एक बात यह भी है, कार्बन जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा एनर्जी तो मिलेगी, लेकिन प्रदूषण भी उतना होगा।
तो एंथ्रासाइट हो गया जिसमें 80 टू 95% कार्बन कंटेंट है और ये वाला कोयला आपको ज़्यादातर जम्मू कश्मीर में नजर आएगा। फिर आता है दूसरा बिटुमिनस, इसमें 60 टू 80% कार्बन कंटेंट होता है, ये आपको झारखंड, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में नजर आएगा। फिर एक आता है लिग्नाइट, इसमें 40 टू 55% कार्बन कंटेंट होता है, इसमें मॉइस्चर कंटेंट भी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, ये राजस्थान, लखीमपुर, असम, तमिलनाडु में भी देखने को मिलता है। फिर बाद में आती है बात पीट की, तो पीट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जिसमें 40% से ज़्यादा कार्बन कंटेंट आपको नज़र आएगा। ठीक है, अब दोस्तों ये डिटेल्स मैंने आपको इसलिए शेयर की है क्योंकि आज के ही अखबार में एक और टॉपिक है कोल, एक लिग्नाइट को लेकर। तो अभी यहाँ पर जो लिग्नाइट का डिस्पैच किया गया है दोस्तों, वो एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड सेट हुआ है 1 बिलियन टन का 2024 में, वो यहाँ पर इस रिपोर्ट में मेंशन किया गया। खैर ये नंबर्स हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, जो बी-, बीच का फैक्चुअल डेटा था वो मैं आपके सामने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अब ये टॉपिक है, इसको भी डिस्कस करना है, बट इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊँगा। सेपरेट वीडियो में काफ़ी डिस्कशन होगा क्योंकि आपको पता है कल से हम एक छोटा सेपरेट वीडियो भी चला रहे हैं, तो आज भी रिलीज़ होगा वो वीडियो, तो उसके लिए थोड़ा सा वेट करना, हो सकता है 2-4 घंटे में अभी रिलीज़ हो जाए, तो उसको यहाँ पर आराम से पढ़ना दोस्तों, मज़ा आएगा, बहुत डिटेल से मैं सारी चीज़ एक्सप्लेन करूँगा। तो आज के हमारे The Hindu अखबार में केवल इतनी सी खबरें थी जो रेलिवेंट हैं, लेकिन वो रेलिवेंट कैसे हो सकती हैं बैकग्राउंड डेटा के साथ में, वो मैंने आपको सिखाया इस वीडियो के अंदर में, जो डेली करता हूँ। नाउ 2019 का ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन था कि इंडिया में जो एक्सटेंड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी है इसको लाया गया है कौन से ऑप्शन के इंपॉर्टेंट फीचर के तौर पर, तो वो है ऑप्शन नंबर सी, जो e waste management and handling rules 2011 के इसी पर्टिकुलर नियम के एज अ इंपॉर्टेंट फीचर के तौर पर इंट्रोड्यूस किया गया एक्सटेंड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी को। तो that is why option number C is the correct answer. Now इसी के साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।